दोस्तों, अगर आपके Google AdSense account में कुछ इस तरह का नोटिफिकेशन आया हुआ action require this is something to check in your AdSense payment account, तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पर इस इश्यू को फिक्स करने के लिए एक फॉर्म फिलअप करना होगा। फॉर्म को कैसे फिलअप करना, आज की वीडियो हम इसी के बारे में आपको बताने वाले हैं। और अगर आप यहाँ पर एरो पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर एक चीज़ और लिखा हुआ है AdSense YouTube पेमेंट अकाउंट, मतलब ये वेबसाइट वाले जो Google AdSense से अटैच है उनके लिए भी है, और यूट्यूब से अगर आपका AdSense अटैच है तो भी आपको इस फॉर्म को फिलअप करना है। अब हम यहाँ पर देख लेंगे, यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ गो टू पेमेंट। तो हमें इस इश्यू को फिक्स करने के लिए, मतलब यहाँ पर जो एक्शन रिक्वायर्ड नोटिफिकेशन है इसको फिक्स करने के लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ पर गो टू पेमेंट पर क्लिक करना होगा। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर कुछ इस तरह का आपको पेज शो होगा। अब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे कि एरो पर तो कुछ इस तरह का फॉर्म ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर दो नोटिफिकेशन शो हो रहा। पहला यहाँ पर tax फॉर्म एक्सपायर इकतीस दिसंबर 2024। तो अगर आपने पहले से कोई tax फॉर्म फिलअप किया था तो यहाँ पर बताया जा रहा है इकतीस दिसंबर 2024 को एक्सपायर होने वाला है। तो इकतीस दिसंबर 2024 से पहले आपको क्या करना है, इस tax फॉर्म को फिलअप करना है। अगर आप फिलअप नहीं करते हैं तो यहाँ पर लिखा हुआ Google में need to withhold up to तीस परसेंट, मतलब तीस परसेंट आपका पेमेंट जो है होल्ड कर सकता है। या फिर आप यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर लिखा हुआ है आप योर पे आउट या होल्ड पे आउट कम्प्लीटली, मतलब पूरा पेमेंट भी होल्ड कर सकता है अगर आप सबमिट न्यू tax फॉर्म नहीं करते हैं तो। और इसके बाद अगर आप यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर tax इन्फो लिखा हुआ तो आपको यहाँ पर tax info Singapore वाला जो है यहाँ पर फिलअप करना है। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पर सबमिट न्यू फॉर्म पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर प्रोसेस हो रहा है, प्रोसेस को कंप्लीट होने देते हैं। जैसे ही कंप्लीट हो जाएगा प्रोसेस तो आप यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर कुछ इस तरह का ऑप्शन आ चुका है। और यहाँ पर देखिए Singapore वाला जो यहाँ पर tax इन्फो है आपको यहाँ पर फिलअप करना पड़ेगा। और यहाँ पर देखिए यूनाइटेड स्टेट वाला भी यहाँ पर शो हो रहा है। अब यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर अगर आपको स्क्रॉल करके मैं शो कर देता हूँ तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर for W eight B E N जो होता है यहाँ पर पहले से अप्रूव्ड है, लेकिन यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है your form expire हो रहा है। एक्सपायर कब हो रहा है, इकतीस बारह दो हज़ार चौबीस। तो अब आपको क्या करना होगा, इसको अपडेट करना होगा। अपडेट करने के लिए यहाँ पर सबमिट न्यू फॉर्म पर क्लिक करना होगा। और यहाँ पर देखिए ये जो अप्रूव्ड है इसको हमने कब सबमिट किया था, 10 मार्च 2021 को सबमिट किया था। अब यहाँ पर आप सबमिट न्यू फॉर्म पर क्लिक करेंगे तो फिर से सबमिट करेंगे तो यहाँ पर डेट जो है चेंज हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर एक्सपायर भी लिखा हुआ है। एक्सपायर कब हो रहा है, इकतीस दिसंबर 2024 को एक्सपायर होगा। तो यहाँ पर इसलिए लिखा हुआ है इकतीस दिसंबर यहाँ पर भी देखिए सेम डेट लिखा हुआ है। तो अब आपको क्या करना है, इसको दोबारा से फिलअप करना होगा। अगर आपने पहले भी कभी इस फॉर्म को फिलअप किया था यूनाइटेड स्टेट टैक्स फॉर्म को, तो सेम प्रोसेस आपको करके क्या करना है, इस फॉर्म को फिलअप कर देना है। अगर आपको नहीं पता है फॉर्म W-8BEN को कैसे फिलअप करना है तो आप इस वीडियो को पूरा देखें। अब हम आ जाते हैं यहाँ पर। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो Singapore वाला जो फॉर्म है हम इसको पहले फिलअप करेंगे। इसके लिए यहाँ पर ऐड टैक्स इन्फो पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर जब क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर बिफोर you start यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है, आप इसको पढ़ लें। तो इसको फिलअप करने में पाँच से दस मिनट बोला जा रहा है यहाँ पर लगेगा। और यहाँ पर अगर आप इमेज अपलोड करेंगे तो पीएनजी और जेपीजी अपलोड करेंगे। लेकिन आपको बता दें अगर आप Singapore से नहीं हैं तो आपको ये सब अपलोड करने की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर स्टार्ट फॉर्म पर क्लिक कर देंगे और स्टार्ट फॉर्म पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर प्रोसेस हो रहा है, तो इसको हम ओपन होने देते हैं। और यहाँ पर देखिए सबसे पहले आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर Singapore tax info पे यहाँ पर बिजनेस इन्फो के बारे में जानकारी आपको बोला जा रहा है, तो आप यहाँ पर क्लिक करें और यहाँ पर क्लिक करने के बाद इंडिविजुअल या फिर सोल प्रोपराइटर को आप सेलेक्ट कर लें। उसके बाद यहाँ पर आएंगे और यहाँ पर लिखा हुआ do you have a permanent establishment in Singapore, तो अगर आप Singapore में इस्टेब्लिश नहीं है तो आप यहाँ पर नो पर क्लिक करेंगे। और यहाँ पर फिर से आपको लिखा हुआ are you registered for Singapore good and service tax यानी जीएसटी, तो यहाँ पर भी हमको क्या करना है, नो पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर यूनिक एंटिटी नंबर लिखा हुआ है, ये ऑप्शनल है तो आपको इसको ऐसे ही रख देना है। अब यहाँ पर आ जाते हैं और यहाँ पर लिखा हुआ तो यहाँ पर लिखा हुआ टैक्स एग्जेम्पशन, तो अब आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर भी आपको नो पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे और यहाँ पर लिखा are you eligible for other exemption या लोअर टैक्स रेट, तो यहाँ पर भी आप नो पर क्लिक कर दें और नो पर क्लिक करने के बाद आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही सबमिट पर क्लिक करेंगे यहाँ पर प्रोसेस हो रहा है, अब आपको थोड़ा सा वेट करना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पर Singapore में लिख कर आ चुका है your tax info has been accepted. अब नेवर एक्सपायर, ये कभी एक्सपायर नहीं होगा जो Singapore tax info है। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो बिजनेस इन्फो में आपने जो भी डिटेल फिलअप की थी यहाँ पर अब आपको शो हो रहा है। तो देखिए यहाँ पर हमने टैक्स इन्फो फिलअप कर लिया Singapore वाला। अब इसके बाद यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर ये वाला जो यूनाइटेड स्टेट वाला फॉर्म है अभी हमने इसको फिलअप नहीं किया है। तो देखिए अगर आपको ये अपडेट मांगता तो ही आप अपडेट करेंगे, अगर आपसे अपडेट नहीं मांगता तो आप अपडेट नहीं करेंगे। मेरे कंडीशन में क्या कर रहा था, यहाँ पर टैक्स इन्फो Singapore वाला और यहाँ पर दोनों, यहाँ पर यूनाइटेड स्टेट दोनों को यहाँ पर फिलअप करने के लिए बोला जा रहा है। अगर आप इसको फिलअप नहीं करते हैं, यहाँ पर देखिए क्या लिखा हो, your tax info expire इकतीस बारह दो हज़ार चौबीस।
तो मतलब अभी डेट जो है यहाँ पर दस आठ दो हज़ार चौबीस हो रहा है, तो यहाँ पर बारह इकतीस चौबीस जो है यहाँ पर इससे पहले आपको क्या करना है, इस फॉर्म को फिलअप या सबमिट कर देना है। अगर आप नहीं करेंगे तो ही आपका तीस परसेंट पे आउट जो है रोका जाएगा या फिर फुल पेमेंट को रोका जाएगा। तो आपको इकतीस बारह दो हज़ार चौबीस से पहले क्या करना है, फॉर्म W-8BEN को फिलअप कर देना है। तो आपको बता दें यूनाइटेड स्टेट फॉर्म के लिए हम सेम वीडियो में हम क्या करेंगे, इस इंफॉर्मेशन को नहीं फिलअप करेंगे। इसके लिए आपको हमारी दूसरी वाली वीडियो देखनी होगी, जिसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसमें हमने बताया हुआ है यूनाइटेड स्टेट फॉर्म फिलअप कैसे करें। क्योंकि ये वाला जो फॉर्म है थोड़ा लॉन्ग वीडियो हो जाएगा, इसलिए हम इसको इस वीडियो में नहीं बना रहे हैं। आप नेक्स्ट वीडियो को देख लें जिसमें हमने यूनाइटेड स्टेट फॉर्म कैसे फिलअप करना है उसके बारे में इंफॉर्मेशन दी हुई है। तो आज की वीडियो में आपने जाना Singapore tax info information कैसे फिलअप करें और यूनाइटेड स्टेट वाला फॉर्म में आपको क्या फिलअप करना है, इसके लिए आप हमारी नेक्स्ट वीडियो को देख सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.